यशुधरा नगर पुलिस ने धमदीप नगर में हुई चोरी के मामले का परदाफ आश्च करते हुई इसे मामले में लिफ्ट दो आरोपियों को गिरफतार किया है जिनके पास चोरी का माल भी बरामत किया गया है यशुधरा नगर पुलिस ने धमदीप नगर में हुई चोरी के एक मामले का परदाफ आश्च करते हुए तो आरोपियों को गिरफतार किया है जिनके पास से माल भी बरामत किया गया पकड़े गया आरोपियों में कुलदीप, कांताप्रसाद, डाकरिया, गाउं हिर्री, छिन्वाडा निवासी और महिंद्र कुमर्ण से इंसा हुँ राश्रंद गाउच चत्रसगर निवासी का समाविश है गेले होतेया, त्या एक आकराला घरी परताले त्या वेला तेंचे लक्षताला कि घरामदे चोरी जाली दिया है मनुन तेंनी इशोदर नगर पोलिस्टेशन मदे सधर गटने बावत दिलेले रिपोर्टोर न गुना दाखल करने ताला सधर गुन्याच तपास पोली स्टेशन चे प्रभारी पोलीस निरिक्षक स्री जुम्डे सर यांचे मार्गदर चेना खाली सपोनी सुरेश करना के पोलीस अवल्दार आजय कुटे पत्कानी सुरू केला सदर गुने चा तपासा दर्मयान गुप्त बात्मिदारामार फत्मियालेले माईती ओरून सदर गुने तिल आरोपी चा शोद घेतला आरोपी मिलोनाले तेनना अटक करून तेन चा करून PCR दर्मयान सदर गुने तिल सुरेश गेलेला सोने सांदी चा दागी ने रोक रखकम आशा एकुन एक लाग 6,000 रूपाईचा मुद्दे माल हस्तगत करना ताला सदर गुने तिल आरोपी ये आरोपी चा नाव कुल्दीप कांता प्रसाद दाकरिया महेंद्र कुवर सिंग शाहू विवेक उर्फ यूरास धोटे आशे तीन आरोपी ये गुन्या मदे आहेत आनि ये पाईकी महेंद्र शाहू आनि विवेक धोटे ये हिस्ट्री शिटरा सुन ये पुर्वी एंचवर आने गुने दाकल आहेत ये लोक जावेला घराला लुकलाउन जाता त्यावेला घर फोडी करून चोरी करने चे एंच आपको बता दे कि फरियादी शितला माता मंदिर धमदीप नगर निवासी गायतरी मोहन हरोली सताई सक्टुमबर को परिवार सहीद देव दर्शन के लिए उजयन गई हुई थी इसे दोरान अग्या चोरों ने उनके घर के मुखे दरवाजे का ताला तोड़कर सोनी परिवाज के दोरान गोपनिये सूचना के आधार पर इन तोनों आरुपियों को धर्दवोचा है और उनकी निशान देही पर चोरी के करीब 30,000 की नगदी समयत चोरी में इस्तिमाल किये गए हतियार सहीद 58,900 के माल को जब्त किया गया है विन बिसी न्यूस के लिए केमरा प्रसन अखिलीश भरदवाच के साथ रूपा पंडित की रिपोर्ट